तो किसान लगातार नए कृषि कानूनों को लेकर विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं और कृषि कानूनों को वापस लेने की मांग उठ रही है। वहीं सरकार कृषि कानूनों के फायदे गिना रही है और 2022 तक दुगनी आमदनी का दावा भी कर रही है। इसी को लेकर MH ONE PRIME के सहयोगी वरुण गोयल ने बीजेपी के राज्यसभा सांसद रामचंद्र जांगड़ा से खास बातचीत की।
भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद रामचंद्र जांगड़ा जी हमारे साथ मौजूद हैं। सर, अब एक बड़ा सवाल बना हुआ है कि जो गतिरोध है, दिन बहुत बीत गए हैं, ये कब खत्म होगा, क्या लग रहा है आपको?
जो लोग किसानों के बीच में घुस के गुमराह करने में लगे हुए हैं, मुख्य तौर पर कम्युनिस्ट और कांग्रेस के लोग हैं। और किसानों को भी पता है, मजदूरों को भी पता है कि जहाँ पर जिन देशों में कम्युनिस्टों का प्रशासन है वहाँ तो हड़ताल कर भी नहीं सकता कोई। वहाँ तो तियानमेन चौक की घटना चीन की सबको याद होनी चाहिए। हमें इतिहास से सबक लेना चाहिए कि एक ही दिन में हज़ारों छात्रों को रौंद दिया गया था एक दिन की हड़ताल के कारण। तो ऐसे तानाशाही चरित्र के लोग जहाँ एक प्रजातांत्रिक लोकतांत्रिक व्यवस्था में घुस के और आंदोलन को हिंसक बनाना चाहते हैं, सरकार के सब्र का इम्तिहान ले रहे हैं वो लोग। लेकिन सरकार पूरी तरह से संयमित है और पूरी तरह से सजग है। वो किसी भी ऐसे षड्यंत्र का शिकार नहीं होगी। कोई हिंसा फैलाने की कोशिश करेगा तो भी सरकार उसको बड़ी बखूबी तरीके से टैकल करेगी। और किसानों की भी समझ में ये आ रही है। बहुत से किसान संगठनों ने अब किसान इस विधेयक का समर्थन कर दिया है। और कुछ से हैं कुछ स्वार्थी तत्व, उनके समझ में अगर नहीं भी आएगा, जो समझना चाहते ही नहीं। अब सोए हुए को तो आदमी जगा सकता है, लेकिन जो पहले से ही जागा हुआ है, सोने का बहाना कर रहा है, उसको कौन जगा सकता है।
सर, एक सवाल है इसमें कि जो किसानों ने अब बातचीत का चार सूत्री एजेंडा तय किया है, उसमें पहला ही उनका जो एजेंडा है वो ये है कि ये कानून कैसे वापस होंगे, उसकी प्रक्रिया को लेकर बातचीत हो।
देखिए, वो प्रक्रिया के भी रास्ते निकलते हैं और हर चीज़ का समाधान बातचीत के द्वारा ही होता है। जब दोनों ओर से बैठेंगे, अपने किसान के प्रतिनिधि भी और सरकार के प्रतिनिधि भी, माननीय कृषि मंत्री और जिनको भी वो डेप्यूट करेंगे, करेगी भारत सरकार, वो जब बैठेंगे तो उसमें से निचोड़ निकल के आ जाएगा। तो उसमें बातचीत के माध्यम से भी समाधान होते हैं और मुझे उम्मीद है ये हो जाएगा कल।
जी, लेकिन सर सवाल तो यही है कि बात घूम फिर के वही है कि जी कानून वापस लीजिए। प्रधानमंत्री और सभी जितने भी मंत्री हैं वो संकेत दे चुके हैं कि सरकार हर शंका को दूर करने को तैयार है, लेकिन कानून वापसी नहीं होगी।
देखिए, कानून इस तरह से वापस कभी होते भी नहीं, क्योंकि कानून बनाने के लिए पूरी प्रक्रिया होती है। पहले पूरा सर्वे होता है, स्टडी होती है, उसके इफ़ेक्ट्स के बारे में पूरी तरह से जानकारी प्राप्त की जाती है। और जैसा है कि अब किसानों को ये बात समझनी चाहिए कि कोई भी कानून एक बार लागू तो हो, उसका साल में, दो साल में अगर अच्छा इम्पैक्ट आता है, किसानों की हालत के अंदर सुधार आता है, खेती के स्वास्थ्य में सुधार आता है, फसल की गुणवत्ता में सुधार आता है, तो ये तो लोकतंत्र देश है, इसमें तो कोई निश्चित नहीं है, कोई राजा कोई रा, रानी के पेट से तो पैदा होता नहीं, हर पाँच साल बाद जनता का सामना करना पड़ता है। अगर उसके बैड इफेक्ट आए तो पूरे देश का किसान विरोध में खड़ा हो सकता है, उसको बदलवा सकता है, पूरी प्रशासन व्यवस्था को भी बदल सकता है। ये तो व्यवस्था परिवर्तन हर पाँच साल बाद हो सकती है। लेकिन अभी 2024 तक तो मोदी जी का कार्यकाल है और जो उन्होंने संकल्प किया है कि मैं 2022 तक किसान की आमदनी को दुगनी करके दिखाऊंगा, तो प्रधानमंत्री के ऊपर विश्वास करना चाहिए। अगर 2022 तक प्रधानमंत्री जी का सपना साकार नहीं होता और कृषि विधेयक संशोधन विधेयक के अगर कोई गलत परिणाम निकलते हैं तो प्रधानमंत्री कोई किसान के विरोध में थोड़ा है। अपने देश के किसान को क्यों प्रधानमंत्री जी किसी भी रूप में नुकसान पहुंचाना चाहेंगे? ये तो संभावना ही नहीं है किसी भी रूप में भी। ये कुछ लोग हैं जो समझना ही नहीं चाहते हैं, तो वो लोग भी समझ जाएंगे, कोई किसी तरीके से समझ जाएगा, कोई किसी तरीके से समझ जाएगा।
सर बहुत बहुत धन्यवाद। तो ये थे हमारे साथ बीजेपी के राज्यसभा सांसद रामचंद्र जांगड़ा, जो कह रहे हैं कि अगली बैठक से उन्हें उम्मीद है कि रास्ता निकलेगा और बातचीत की टेबल पर ही इस पूरे मामले को सुलझाया जा सकता है। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ Varun Goyal, MH one prime, Delhi.